Hello my dear students, welcome करता हूँ मैं Bharat Panchal, your chemistry Guruji again आप सबका। तो पिछले चार दिनों से, साढ़े चार दिनों से या पिछले साल भर से जो तैयारी आप लोगों ने की है उस तैयारी को कल आप लोग साक्षात लिख के आओगे। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि Chemistry के पेपर को आपने किस तरह से प्रेजेंट करना है सो that कि जहाँ पर भी आप स्टैंड करते हो उसमें थोड़ा सा पुश लगे मार्क्स में, है ना। प्रॉपर प्रेजेंटेशन मैटर करती है। आप जो गलतियाँ जनरली बच्चे कर जाते हैं वो गलतियाँ आप ना करो। सबसे पहले हम टॉपर्स की आंसर शीट देखेंगे और फिर हम बात करेंगे कि आपने किस किस पोर्शन को किस तरह से लिखना है। जैसे कि सबसे पहले हमारे पास एक डिफरेंस का क्वेश्चन है, ये स्टार्टिंग में सारे टॉपर्स की आंसर शीट है। तो डिफरेंसेस जब भी आ जाते हैं उनको आपस में कनेक्ट करना होता है, मतलब वन के साथ वन। अब जैसे टू है बट यहाँ पर दो तीन लाइन बच गई, तो ऐसे नहीं कि आप इसका सेकंड पॉइंट यहाँ से स्टार्ट कर दोगे, सेकंड पॉइंट यहाँ से स्टार्ट करोगे। और कोई भी डिफरेंस क्लियर नहीं होता है जब तक आप उसका एग्जाम्पल नहीं देते हो। हर एक डिफरेंस में आप लोगों ने एग्जाम्पल जरूर लिखना होता है। आगे चलते हैं न्यूमेरिकल पे। जब भी न्यूमेरिकल्स आते हैं बेटा, देखो न्यूमेरिकल के जो मार्क्स होते हैं वो पार्ट्स वाइज डिवाइडेड होते हैं। सबसे पहले आपने उस न्यूमेरिकल से डाटा उठाना होता है कि ये कहना क्या चाहता है, फिर आप लोगों ने फॉर्मूला लिखना होता है और फिर उस फॉर्मूला में आप लोगों को आ, क्या करना होता है, वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट करना होता है, वैल्यूज़ को पुट करना होता है। एंड इन दी एंड जब आपका आंसर आ जाता है तो मस्ट है कि आप लोग यूनिट भी लिखो, है ना। और ये देखो, ये बेसिक सी बात है कि आ, जो कटिंग है वो मिनिमल होनी चाहिए। अब अब ये टाइम आ चुका है, तुम पक्के घड़े होने वाले हो, है ना, तो अब तुम्हारी राइटिंग में बहुत ज़्यादा चेंज आप लोग नहीं कर सकते, बट येस Paper Presentation को इंप्रूव किया जा सकता है, ठीक है ना। तो ये न्यूमेरिकल हो गया, इस तरह से कर लोगे आप लोग। उसके बाद जब आप लोगों के आ जाते हैं, कई बार रीजनिंग क्वेश्चन आ जाते हैं, जैसे डी एंड एफ ब्लॉक में आपको रीजन देना होता है कि यार वो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट क्यों शो करते हैं, तो आप लोग क्या लिखोगे, पूरा प्रॉपर रीजन लिखोगे, due to the participation of N S and N minus one D electrons due to their small energy gap, है ना। और उसके बाद जैसे जिंक कैडमियम मरकरी के बारे में पूछ ले जाते हैं, सॉफ्ट मेटल क्यों है, पूरा रीजन लिखोगे कि because they have fully filled d orbital have no unpaired electron. और बेटा जी कोशिश करना, कोशिश करना कि Chemistry की जो टेक्निकल टर्म है उनका ज़्यादा यूज़ करो। Chemistry की टेक्निकल टर्म कैसे, जैसे intermolecular forces, hydrogen bonding, resonance, stable carbocation, है ना, इस तरह के जो वर्ड्स हैं वो आपके आंसर में ज़्यादा दम लेके आते हैं, तो एग्जामिनर को भी अच्छा लगता है। और जो भी आप लोगों को इंपॉर्टेंट पॉइंट लगता है वहाँ पर आप लोग क्या कर दोगे, अंडरलाइन कर दोगे कि हाँ यार ये इस आंसर की जान है, वहाँ पर आप लोगों ने क्या कर देना है, अंडरलाइन कर देना है। आगे मूव करते हैं, जैसे कि ये हमारे पास एक क्वेश्चन आ गया है किसका, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी का, जो भी आपसे पूछा गया है बेटा जी, जैसे सी एन एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, वो क्या करेगा, पेयरिंग करवा देगा, फिर आप लोग लिगेंड्स को फिल करोगे, लिगेंड्स को इस तरह से फिल करके दिखाना है, ठीक है। आगे मूव करते हैं, चलते हैं ऑर्गेनिक Chemistry पे। अब देखिए जब भी आप ऑर्गेनिक Chemistry करते हो तो कुछ आपको नेम रिएक्शन दी होती हैं, है ना। तो नेम रिएक्शन में आपको पूरी कहानी मत लिखो कि जैसे वुर्ट्ज़ रिएक्शन है, we take haloalkane react with sodium, we take another haloalkane in the presence of dry ether, ऐसा नहीं है। तो वुर्ट्ज़ रिएक्शन में आप लोग क्या लिख सकते हो, Alkyl halide can be converted into hydrocarbon या अल्केन्स। तो इस तरह से आप लोग लिख सकते हो। और जब भी आप कोई रिएक्शन करके दिखाते हो, जो उसके अंदर रिएक्टेंट या प्रोडक्ट होते हैं आप उनके नाम करते हो। रिएजेंट को जो यूज़ किया है, अगर गर्म करने की जरूरत पड़ी है तो उधर आप गर्म भी करके दिखाओगे, और फिर जो प्रोडक्ट बना है उसके भी आप नाम लिख के दिखाओगे। साइड प्रोडक्ट याद है तो लिख देना, नहीं लिखोगे तो भी चल जाएगा। उसके बाद डिफाइन करना आ जाता है तो प्रॉपर डिफाइन करोगे, और डिफाइन में भी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे कोलराउश लॉ की बात करते हैं तो किसकी बात करता है, molar conductivity of an electrolyte at infinite dilution is equal to the sum of individual molar conductivities of cation and anion. इस तरह से लिखने वाले हो। क्लियर है? सारे के सारे अगेन वही स्टेप वाइज मार्क्स होते हैं। न्यूमेरिकल जब भी करोगे प्रॉपर स्टेप वाइज करने वाले हो। आगे मूव करते हैं, जैसे कि ऑर्गेनिक Chemistry में हमारे पास नेम रिएक्शन आ गया है, तो पूरी कहानी नहीं लिखने की जरूरत है। आप लोग क्या कर सकते हो, रोजनमंड रिडक्शन में क्या करते हैं, एल्डिहाइड बनाते हैं बाय रिड्यूसिंग एसाइल हैलाइड। उसके लिए आपने कौन कौन से रिएजेंट का यूज़ किया है, जैसे कि इटार्ड रिएक्शन है, इटार्ड रिएक्शन में क्या किया जाता है, बेंजल्डिहाइड बनाया जाता है फ्रॉम टोलुइन। फिर रिएजेंट लिख दोगे कि भाई क्रोमिल क्लोराइड होता है, एच थ्री ओ पॉजिटिव होता है, ठीक है। इस तरह से रिएक्शन कर देने वाले हो। सेम इसी तरह से अगर आपके पास कभी आ, क्या आ जाए, कन्वर्जेंस आ जाए, तो कन्वर्जन में आप लोग क्या करने वाले हो, हम्म, जैसे कि इथेनल से ब्यूट टू इनल बनाना है, आपको पता है कि यहाँ पर एल्डोल कंडेंसेशन है, तो आप क्या लोगे, रिएक्टेंट, जो जो रिएजेंट है उनको अच्छे से लिखोगे, रिएक्शन को करके दिखाओगे, और फिर बाद में जिन जिन रिएजेंट का यूज़ किया है और जो जो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनते गए हैं उनको आप लोग लिख के आने वाले हो। इस तरह से आपके मार्क्स बहुत अच्छे से इंप्रूव किए जा सकते हैं आप लोग, ठीक है। अच्छा एक बात याद रखना बेटा, एक होता है बेसिक स्ट्रेंथ, ठीक है, बेसिक स्ट्रेंथ और केबी का जो ऑर्डर होता है वो एक ही होता है। बेसिक स्ट्रेंथ एंड केबी जो होता है वो एक ही बात होती है, और पी के बी जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है बेसिक स्ट्रेंथ के। Similarly acidic strength and K A एक बात होती है, and basic strength sorry acidic strength and P K A दो अलग अलग बात होती हैं। तो इस तरह से आप लोगों ने टॉपर के आंसर शीट देखे हैं, और दो ही पेन यूज़ करने हैं, पता होगा आप लोगों को, ब्लैक एंड ब्लू, ब्लू को प्रेफर करना जिसकी थोड़ी सी थिकनेस हो, है ना, बहुत ज़्यादा थिन पेन ना हो। और दूसरी बात क्या है बेटा, आप लोगों ने कटिंग मिनिमल करनी है, और अगर कटिंग करनी भी पड़ जाए तो सिर्फ एक लाइन लगा देना भाई, है ना, कि यार ये मेरे से गलत हो गया, ये मत कर देना, ये, ये, ये तो ना अलग से ध्यान जाता है कि यार यहाँ पर इससे गलती हुई है, वो आप लोगों ने नहीं करना है। तो ये तो बात है कि टॉपर आंसर शीट किस तरह से प्रेजेंट करते हैं। अब बात है कि आप लोगों ने आंसर शीट में किन किन बातों का ध्यान रखना है, वो एक बार देख लेते हैं। तो जैसे कि ये हमारे पास एक आंसर शीट आएगी, तो सबसे पहले ध्यान से यार इस आंसर शीट को आप लोग फिल करोगे, इंग्लिश में भी आप लोगों ने फिल ही कर लिया होगा इस ओएमआर शीट को। तो इसके बाद जब आप लोग जाते हो आंसर लिखने स्टार्ट करते हो, तो सबसे पहली बात आपका देखिए जो Chemistry के लिए टाइम होता है वो होता है थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स का टाइम होता है। आपने उस टाइम का बहुत अच्छे से यूज़ करना है, ठीक है। आपके पास थ्री आवर्स का जो टाइम होता है वो होता है पेपर के लिए, वेरी नाइस।
और 15 मिनट्स का जो आपके पास रीडिंग टाइम होता है, उस रीडिंग टाइम का बहुत अच्छे से यूज़ करोगे। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि ऐसा नहीं होता है कि Chemistry का पेपर आपका रह जाए, है ना। जैसे इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, ये लैंग्वेज सब्जेक्ट है, इनमें आप लोग कहानी एक्स्ट्रा से एक्स्ट्रा लिख सकते हो, तो पॉसिबिलिटी बनते हैं कि पेपर आपका रह जाए। बट ऐसा कभी नहीं होता कि Chemistry का पेपर या फिजिक्स का पेपर आपका रह जाता है। Chemistry का पेपर हमेशा टाइम से पहले होता है, जिसको नहीं आता उसका तो टाइम से पहले हो ही गया है, और जिसको आता भी है वो भी टाइम से पहले करके आ जाते हैं। तो आपको रीडिंग टाइम का यूज़ करना है, पेपर को उल्टा पढ़ना है और ये देखना है कि हाँ यार जैसे और वालों में मैं किन किन क्वेश्चंस को करूँगा। जैसे जो आपको वो पैसेज दिया होता है, केस स्टडी दी होती है, हाँ उसमें जो आपको दिए गए हैं इनको मैं किस तरह से करूँगा, तो सारे के सारे आप क्वेश्चंस को सेलेक्ट कर लोगे कि मैं इन इन क्वेश्चंस का आंसर करने वाला हूँ। और जब आप आंसर करते हो बेटा, राइटिंग के टाइम आप लोगों को एक्स्ट्रा फोकस किस बात पर करना है कि आ, कोशिश करना सीरियल वाइज लिखना। वैसे इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट हमें कोशिश करनी चाहिए कि एग्जामिनर के लिए पेपर ईजी बनाए, सो that कि वो हमारे लिए मार्क्स भी अच्छे वाले दे, है ना। आपने ट्राई करना है सीरियल वाइज लिखने का। उसके बाद Chemistry सेक्शन में आपके पास पांच सेक्शन है, A B C D and E. Section A जो है वो एमसीक्यू रीजन असर्शन बेस होगा, सेक्शन बी में टू मार्क्स क्वेश्चन होंगे, सी में थ्री मार्क्स, डी में केस स्टडी होगी और ई में लॉन्ग टर्म। मेरे को जो लगता है आपको एक्स्ट्रा फोकस करना चाहिए केस स्टडी पर। थ्योरी फिर भी सारे बच्चे कर ही लेते हैं, और एमसीक्यू रीजन असर्शन के लिए I hope आपने प्रीवियस ईयर और एग्जाम्पलर के एमसीक्यूज कर लिए होंगे, वही हमारे पास एक ऑप्शन बचता है। आपने कटिंग को अवॉइड करना है और ओवर राइटिंग को भी अवॉइड करना है। आगे चलते हैं, जब आप सेक्शन ए में जाते हो, ऊपर लिखना है जब भी आप आंसर शीट लिखोगे कि सेक्शन ए, ठीक है। तो जैसे क्वेश्चन नंबर वन है उसका आंसर है ए, क्वेश्चन नंबर टू है उसका आंसर है बी, कैपिटल लेटर्स में लिख देना। क्वेश्चन नंबर थ्री है डी, क्वेश्चन नंबर फोर है उसका आंसर है मान के चलो बी, और बी में लिखा गया मोल पर लीटर पर सेकंड, जीरो ऑर्डर की यूनिट होती है ये, या रेट ऑफ रिएक्शन की यूनिट होती है ये। तो आपको ये नहीं लिखना है, आपको जो भी इसका आंसर था, लाइक इसका आंसर बी है तो आप इसका आंसर बी ही लिख के आओगे, ठीक है। अगले में जैसे आपसे पूछा गया कि highest number of oxidation state कौन शो करता है थ्री डी सीरीज में, तो इसका आंसर मैग्नीज है, बट इसका ऑप्शन ए था तो आपने इसका ऑप्शन ए लिख के आना, मतलब आप लोगों ने ये नहीं लिखना है, आपने ऑप्शंस लिखने हैं, ठीक है। उसके बाद रीजन असर्शन पे आ जाते हैं। रीजन असर्शन में आपके पास चार टाइप होते हैं, तो जैसे एक जगह पर लिखा हुआ है assertion is incorrect but reason is correct, तो आपने इसका ये नहीं लिखना था, इसका आप लोगों ने क्या लिखना था, आंसर डी लिखना था। तो आप प्रॉपर सिर्फ डी लिखोगे, ये कहानी लिखने की जरूरत नहीं है। आगे चलते हैं सेक्शन बी पे। सेक्शन बी में जब आप जाते हो तो एक आध चॉइस हो सकती है, अगर आप चॉइस वाला क्वेश्चन लिख रहे हो तो उस पर लिख देना कि यार ये मैं और वाला क्वेश्चन ट्राई कर रहा हूँ, ठीक है। और क्या बात है, अगर ये टू मार्क्स का क्वेश्चन है और इसमें दो पार्ट है, तो ऑब्वियसली दो पार्ट है तो वन वन मार्क के हैं, तो आपका आंसर इतना होना चाहिए कि वो वन मार्क आपको दे के चला जाए। अब देखिए, अगर आपको कभी बोला गया है कुछ एक्सप्लेन करने को, तो आपने एक्सप्लेन करना है। एंड जैसे कि मैंने पहले बोला, टेक्निकल वर्ड्स पे फोकस करना है कि हाँ यार इसमें सबसे मेन बात क्या थी कि लाइक एस एन वन की रिएक्टिविटी का ऑर्डर जो होता है थ्री टू वन होता है, वो क्यों होता है, क्योंकि वहाँ पर स्टेबल इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का बनना जरूरी है। अगर आपको कभी डायग्राम बनाना है, ड्रॉ करना है, तो ड्रॉ करोगे और मेंशन करोगे हर एक चीज़ को, है ना। अगर आपको डिफाइन करने को बोला गया है तो आप डिफाइन करोगे, जैसे हेनरी लॉ को डिफाइन करना आ जाता है, राउल्स लॉ को डिफाइन करना आ जाता है, तो उनको डिफाइन करने वाले हो।
या कोलराउश लॉ को डिफाइन करना आ जाता है। और एग्जाम्पल वैसे हर जगह देना ही है। इसके बाद अरेंज, बेटा जी बहुत ज़्यादा गलतियां कर देते हैं बेटा बच्चे इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर को समझने में। ध्यान से समझना, इंक्रीजिंग ऑर्डर में अगर लिखा गया इट मीन सबसे पहले सबसे कम और उसके बाद ज़्यादा ज़्यादा ज़्यादा। उसके बाद डिक्रीजिंग की अगर मैं बात करता हूँ तो पहले ज़्यादा होता है, है ना, और फिर कम कम कम, इस तरह से डिक्रीजिंग ऑर्डर रहता है। अरेंज एंड एक्सप्लेन अगर आपको बोला गया है, जैसे पी के बी के ऑर्डर में किसी को अरेंज करना है तो आप लिखोगे P K B is inversely proportional to basic strength, है ना, और basic strength depends on this, तो और उसके बाद आप अरेंज करके दिखा दोगे। क्लियर है? जितना पूछा गया उतना लिखना, ओवर लिखने से भी नंबर कट जाते हैं। आगे चलते हैं न्यूमेरिकल्स पे। तो जो उसका रफ वर्क होता है वो कोशिश करना बैक साइड में आपकी एक दो तीन शीट जो हो वो रफ वर्क के लिए आप लोग यूज़ कर लेना, ठीक है, कैलकुलेशन वगैरह के लिए। जो डाटा है उसको देखोगे कि हाँ इस क्वेश्चन में क्या डाटा दिया गया है, फिर फॉर्मूला लिखना है और फिर उसको डाटा को सब्सटीट्यूट करना है। लास्ट में यूनिट लिखना कंपलसरी होता है, ठीक है। और थोड़ा ध्यान से समझना, जैसे कोलिगेटिव प्रॉपर्टी का न्यूमेरिकल आ गया तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी में आई वेंट हॉफ फैक्टर आता है। बहुत सारे बच्चों को नहीं पता चलता कि वेंट हॉफ फैक्टर कहाँ पे यूज़ करना है। देखिए अगर कोई इलेक्ट्रोलाइट हो, कोई सोल्ट आ जाए N A C L, K C L, M G C L two, इस तरह से, या K three F E C N six, या फिर आपको लिए वर्ड यूज़ किए गए हैं degree of association, degree of dissociation, इस तरह के जब वर्ड आ जाते हैं या कंप्लीट आयनाइजेशन, तो आप लोग आई का यूज़ करके चलते हो, ठीक है। और डेल्टा का मतलब क्या होता है, डिफरेंस। कई बार आपसे बोला जाता है freezing point of solution, boiling point of solution, ये जो डेल्टा टी एफ होता है ये फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन नहीं है, ये डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट है। क्लियर। उसके बाद आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या हो सकता है कि जो सॉरी सेक्शन सी जो है उसमें थ्री मार्क्स के क्वेश्चन आ गए, तो थ्री पार्ट्स हो सकते हैं। तो आप लिखोगे लाइक ये क्वेश्चन नंबर मेरे पास जो भी है, मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर है हमारे पास, मान के चलो ट्वेंटी सेकेंड है, तो आप ट्वेंटी सेकंड का फर्स्ट अगर एक्सप्लेन करो, ट्वेंटी सेकंड का फर्स्ट, फिर उसका सेकंड पार्ट, फिर उसका थर्ड पार्ट, इस तरह से आप लोग आंसर लिखने वाले हो, ठीक है। सेक्शन डी पे आ जाते हैं, जो रीड पैसेज होगा बेटा उसको थोड़ा ध्यान से पढ़ लेना, उस पर टाइम देना। अच्छा, आप हर एक क्वेश्चन को कितना टाइम दे सकते हो इसके लिए अगर मैं आपको बताऊं, देखो आपका Chemistry का पेपर 180 मिनट्स का होगा, 180 मिनट्स और यहाँ से ये 70 मिनट्स हो गया, ठीक है। यहाँ से जब आप अप्रोक्स करके देखोगे तो हर एक क्वेश्चन को आप, हर एक नंबर को आप 2.4 मिनट्स दे सकते हो, ठीक है ना। तो जो आपका स्टार्टिंग के एमसीक्यू है वो तो बहुत जल्दी भी हो जाएंगे, कहीं कहीं तो एक एक मिनट में भी हो जाएंगे, तो इस तरह से मैनेज किया जा सकता है। तो ये चार नंबर के हैं, तो चार नंबर को आप दस मिनट आराम से दे सकते हो। तो पैसेज को केयरफुली पढ़ना है और कोशिश करना जो रीडिंग टाइम है उसी टाइम में आप लोग इसको पढ़ लोगे। आगे मूव करते हैं, ऑर्गेनिक Chemistry में चलते हैं। ऑर्गेनिक Chemistry में जैसे क्वेश्चन आता है टेस्ट टू डिस्टिंग्विश, तो टेस्ट टू डिस्टिंग्विश में जैसे आपके पास क्वेश्चन आ गया how will distinguish between propanone and propanone and propanol, तो इसके लिए कई सारे टेस्ट हो सकते हैं, जैसे टोलेंस टेस्ट हो, टेस्ट हो सकता है, फेलिंग सॉल्यूशन टेस्ट हो सकता है, आयोडोफॉर्म टेस्ट भी हो सकता है। तो आप नाम नहीं लिखोगे कि हाँ यार आयोडोफॉर्म टेस्ट से डिस्टिंग्विश किया जा सकता है, आप प्रॉपर रिएक्शन लिख के दिखाओगे, ठीक है, कि भाई देखो ये मेरे पास क्या है, प्रोपेनोन है, है ना, और अगर मैं इसी जगह पर क्या लिख दूं, प्रोपेनल भी लिख दूं, C S three C H two C double bond O H है, और अगर मैं इसकी रिएक्शन करा देता हूँ किसके साथ, आई टू एन ओ एच के साथ, और इसको गर्म करूँगा तो आपको पता होगा आइडोफॉर्म क्या होता है, मिथाइल कीटोन पे, इथेनॉल पे, इथेनॉल पे अच्छे से रिएक्ट करता है। और कुछ इस तरह के अल्कोहल जो होते हैं C H three C H O H, iodoform बहुत इंपॉर्टेंट सा टेस्ट है, तो आप लोग लिख दोगे नो रिएक्शन। क्या लिखोगे बाद में अगर थोड़ी बहुत थ्योरी लिखना चाहो तो क्या लिख सकते हो, प्रोपेनोन गिव येलो प्रेसिपिटेट या form yellow precipitate when treated with iodoform, और इसमें जो प्रोपेनल है डजेंट रिएक्ट या डजेंट गिव आयोडोफॉर्म टेस्ट। अच्छा, अगर आपको रिएक्शन लिखने को बोली गई है तो बेटा आप लोगों ने रिएक्शन लिखनी है, कहानी नहीं लिखनी है। कहानी मैं अगेन बोल रहा हूँ कि पूरा लिखना है, ज़्यादा लिखने से चांसेस होते हैं कि गलती हो जाए। और कभी भी ये मत करना कि जैसे लाइक एक बच्चे ने मुझसे पूछा कि सर मुझे और के दोनों क्वेश्चन आते हैं तो मैं दोनों लिखा हूँ क्या? नहीं भाई, जो तुझे ज़्यादा अच्छे से आता है वो लिख, ठीक है। लास्ट में रीडिंग टाइम को अच्छे से यूज़ कर लियो। बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर पूछ लिया जाता है, पता होगा हाइड्रोकार्बन से ज़्यादा हैलोल्केन का होता है, इससे ज़्यादा ईथर का होता है, इससे ज़्यादा एल्डिहाइड से ज़्यादा कीटोन से ज़्यादा अमाइंस से ज़्यादा अल्कोहल का होता है, और सबसे ज़्यादा कार्बोक्सिलिक एसिड का होता है। और इनका रीज़न क्या होता है, लास्ट वालों को जो ज़्यादा है वो, अ, किसकी वजह से होता है भैया, हाइड्रोजन बॉन्ड। और बॉइलिंग पॉइंट अगर सेम जगह पर बात करें, बॉइलिंग पॉइंट जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मॉलिक्यूलर मास के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है ब्रांचिंग के। तो इस तरह से है। बाकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अभी भी थोड़ा टाइम बचा है, जितना आपको लगता है वीक पॉइंट है उसको अच्छे से करो। और पेपर सारा अटैम्प्ट करना होता है बेटा, कुछ भी छोड़ के आना नहीं होता, इस बात को याद रखिए, कुछ भी आपने छोड़ के नहीं आना है, हर एक चीज़ करनी है, ठीक है। और ख्याल रखिए, अच्छे से करके आओ। All the best from my side, God bless you all, please take care, जय हिंद।